ताज़ा खबरों के लिए हमारे आरआरसी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए।
वाशिम में लॉकडाउन के कारण बाजार समिति बंद है, जिसके कारण किसानों के सामने अपने माल की बिक्री को लेकर चिंता व्याप्त हो गई है। माल को अच्छा भाव मिलने के बाद भी किसान उसे बेच नहीं पा रहे हैं, जबकि खरीफ हंगाम सामने है। सभी ओर कोरोना वायरस का संक्रमण बढ़ रहा है। रोजाना हजारों की तादाद में पॉजिटिव मरीज निकल रहे हैं और सैकड़ों मरीजों की मौत हो रही है। पहले ही लॉकडाउन चल रहा है, उसमें भी कोरोना वायरस के संक्रमण की चैन को तोड़ने के लिए राज्य सरकार द्वारा 15 मई तक लॉकडाउन को बढ़ाया जा रहा है, जिसके कारण सभी की जान सांसत में आ गई है। वाशिम जिले में लॉकडाउन लागू होने के कारण कृषि उपज मंडी बंद है, जिसका भारी खामियाजा खरीफ हंगाम की तैयारी करने वाले किसानों को भुगतना पड़ रहा है। किसानों के सामने खाद, बीज सहित अन्य प्रकार के कृषि सामग्री खरीदने के लिए रुपयों की भारी तंगी आ गई है। कई किसानों के घरों में सोयाबीन, तुअर, चना आदि प्रकार का उत्पादन पड़ा हुआ है। वर्तमान समय में इन फसलों को अच्छा भाव मिल रहा है, परंतु बाजार समिति ही बंद होने के कारण किसानों को अपना माल बेचते नहीं आ रहा है, जिसके कारण किसान विवश हो गए हैं। लॉकडाउन में कृषि संबंधी व्यवहारों को छूट दी गई है, जिसे देखते हुए बाजार समितियों में भी किसानों का माल खरीदना शुरू किया जाए, इस प्रकार की मांग किसानों द्वारा की जा रही है। अन्यथा खरीफ हंगाम में किसान क्या करे, इस प्रकार का सवाल पैदा हो गया है।